हेलो फ्रेंड्स डॉक्टर राजंदर प्रशाद प्राइवेट आई आई के लास में आपका स्वागत है आज मैं आपको फीटर ट्रेड का थेओरी पेपर का फॉस्ट चेप्टर के बारे में बताने जा रहा हूं प्रेड के बारे में परिच्या देऊंगा सेफटी क्या अपना आया जाता है वह उसके बारे बताऊंगा प्लस फॉस्ट डेड प्राथमी कुप्चार में क्या क्या करना चाहिए वह बताऊंगा छलिए सब से पहले फीटर इन्दी में भी इसको पीटर बोलते हैं पीटर का अगर डिफनेशन बोला जाए पीटर क्या होता है पीटर आई टी आई का एक ट्रेड है इसमें ट्रेनी लोग जो आते हैं तो इस प्रेल्ट सम्बंदित प्रैक्टिकल लाओ ठेवरी वेगर पड़ते हैं फीटर एक्षुली में एक उसल कारिगर होता है यह वैसा वैक्ति होता है जो विभीन पुर्जों को जोड़कर एक मसीन का रूप तियार करें उसे हम क्या कहेंगे फीटर कहेंगे यानि कि वैस वैक्ति जो विभीन तरह के पुर्जों को जोड़कर मसीन या कुछ उपयोगी समान का निर्मान करें उसे हम खीटर करते हैं तो कि तक किसको कहेंगे वैसा वैक्ति जो वीभीन पुर्जों पुर्जों को जोड़कर या संबल कर एक मसीन का रूप तयार करें उसे मसीन का रूप या को उपयोगी वस्तू का निर्मान करें उसे हम की जिश करते हैं टृप में टिशीं करना है और सुंद फिटर शीकला सब में ही मीनिंग छुपा हुआ है पिटिंग करना मतलब करना कोस वस्तू तो पार्ट अलग अलग है उसको मिला कर एक व्योगी वस्तु का निर्मान करें या मसीन का रूप तयार करें उसे हम क्या कहेंगे फीटर कहेंगे अब आज यह फीटर अब आज यह फीटर के परकार फीटर के परकार अब फीटर जनरली 6 या साथ परके होते हैं ठीक है पहला है कि बेंच फीटर अब आज पीटर अब आई टी आई में जनरली मोस्ट ली बेंच फीटर का ही वर्क सिकाए फीटर पीटर जाता है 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 इसमें क्या होता है बेंच फीटर का मतलब यह बैंच हई बैंच आइस बैंच परका है तो यह इसका वर्क 75% हाथ के द्वारा बेंच भाइस से होता है और 25% फाइनल टच अप मसीन पर जाके वो ट्रिलिंग करे या ग्रैंडिंग करे वहां जाके करता है तो इसमें हम लिख सकते हैं कि वैसा वैक्ति जो अपना अपना 75 परतीसत कारें हाथ के द्वारा करे तथा सेस कारे मसीन सेस कारे मनलब 25 परतीसत कारे सेस 25 परतीसत कारे मसीन मसीन पर जाकर करे उसे हम क्या कहने हैं उसे हम बेंच फीटर कहते हैं कि समझना रहा होगा और आइटी आई में आपको बेंच फीटर का ही वर्क सिखाए जाता है जनरली हर जगह कुछ-कुछ आइटी आई हैं जो प्लंबिंग का जो पानी का गैस का पाइप वारे में भी बताते हैं कुछ जो है जनरली हर बेंच फीटर का ही वर्क सिखा जाता है टेक है तरी के संद फीटर का भी वर्क किसी-किसी आईटी आई में सिखा दिया जाता है तेक है दूसरा है कि एब बीके सांद आई है अब डी के शान कि फीटर को वह ऐसा व्यक्ति होता है यह आप देखे होंगे मार्केट में कि ट्रंक वेगरा का दुकान जहां पर चदरा का कटिंग करके स्वमान रखने योगी जो है वस्तु का निर्मान करता हो चोटा-चोटा बक्सा इसकूल पहले समय में जो है बच्चे लोग इसकूल जाते थे तो बॉक्स कोण conference कूल और भी ज हम बोलते हैं अब तो इसमें हम लिख सकते हैं कि वह सवेप्टी रिखेंब वह सब्सक्राइब शारते का लिख सब्क्राइब की जो सीट कटिंग करके कटिंग करके करके कुछ उस उस पर उस पर रीवीटिंग करिया करिया के द्वारा कुछ उपयोगी वस्तूर का निर्मान करें कि उसे हम अब है कि अब है कि अब है कि अब्रीकेशन फीटर करते हैं यह कटिंग जो चद्रा को इस पर्मानेंट जॉइंट है अब पढ़ेंगे रीवीटिंग करिया के समद्ध में तब पता चलेगा रीवीटिंग करके कुछ उपयोगी वस्तूर का जो निर्मान करता हो ट्रंक बना रहा है या तेल कुपी बनता है बहुत सारे वस्तूर का चद्रा के द्रारा जो निर्मान करता हो उसको हम क्या कहेंगे फैब्रिकेशन फीटर कहेंगे ठीक है अब आज यह लाई फीटर तीन नंबर है कि द्राइए घृटर करते हैं ृड़ैफितर है यह क्या करता है डाइब्र मान करता है उसका मेंटिनेस करते है कोई प्रैय क्या चीजिए और एक साचा है तुछ भी आप कर रहे हैं कोई भी से यूज कर रहे हैं तो गांपनी के पास वह ली होगा उसका उस डाइक हिसाब से ही वह ट्रूस का निर्मान या जो भी चीज़ आप समझ लेज़े जो च्पता है मनी उसका भी एक डाई होता है तो दुनिया में हर चीज का एक डाई है तो डाई का जो निर्मान करें तो वैसा व्यक्ति जो दाई का निर्मान करें तथा उसका देख हाल करें यानी मेंटिरेंस करें उसे हम डाई कीटर करते हैं तो डाई कीटर क्या हुआ पता चला आपको अब आज आई है एसम्मिलिंग कीटर कि अच्छी पिटर करता है यह एक्च्छी में फीटर का वर्क यह यह वाला फीटर निर्ट बखुवी निवाता है जो फीटर का डिफनेशन है ना उस वही इसका भी डिफनेशन होगा कि वैसा वेक्थी जो विभीन पुर्जों को जोड़कर एक मसीन का रूप तियार करें या एक उप्योगी समान का निर्मान करें उसे हम फीटर या एसम्मिलिंग फीटर काते हैं इसको बोलते हैं पलंबर भी बोलता है जो गैस और पानी ना कि एलेक्ट्रिट सिर्फ गैस और पानी का पाइप वाइरिंग करता हो और उसका मेंटेनेस करता हो ठीक है उस फीटर को हम क्या कहेंगे पाइप फीटर कहेंगे ठीक है तो ऐसा व्रैप्टी जो गैस तथा पानी के पाइप फीटिंग करें तथा उसका रख रखाव हाव कि एनिमेंटेनेस करें रख रख रखाव करें उससे हम क्या कहेंगे उससे हम पाइप फीटर करते हैं कि पीटर करते हैं अब अब आज है यह चैनल अब अधाय हो गया इसनलिंग हो गया पाइप हो गया है कि अग्युक्त वेक्ति होता है मेंटेनेस टीपार्टमेंट का होटा है यह इस नॉलिज़िवर्ट पर्सन होते हैं ठीक है यह कैसा वेक्ति होता है जिनको लगवग लगवग सभी मसीन के मेंटेनेंस के बारे में पता होता है ठीक है यह हो सकता एक बंद फैक्टरी को भी अकेले चालू कर दें अपने स्किल के द्वारा तो इनका जनरली काम है कि कोई भी मसीन अगर बंद पड़ा है क्यों बंद पड़ा है उसको देख के उसका मरमत करना उसका मेंटेनेंस करना ठीक है तो इसमें लिखा जा सकता है कि वैसा व्यक्ति जो मसीन जो मसीन की देख भाल करें उसे हम उसे हम मेंटेनेंस मेंटेनेंस कीटर करते हैं कि देख भाल करने का मतलब हो गया कि उसका वर्किंग कंडिशन में उसको हमेशा रखे ठीक है मसीन को उस मसीन को चालू इस्थिति में रखना इनका जिम्यदारी है इनका काम है ठीक है और साथ महां आ गया आपका आपक लॉपिटर क्या करता है इसको बोलते हैं ताला फीटर अई यह ताला तथा चावी उसका चावी का निर्मान उसका मेंटेनेंस्स ने ये फिटर काम करता है तो ये वैसा वैक्ति होता है ये वैसा वैक्ति जो ये वैसा वैक्ति के के निर्मान निर्मान एवन उसका रख रखाव करें उससे हम क्या कहें है उससे हम ताला पीटर करते हैं कि वाकी मृफ कि लोक्ति का कि अधिय क्ला पुक्ति मैं मृफ एक यह तो हो गया आपका फीसा मेनेंस फीटर को चैनल फीटर और आपको बेंची अबताएक आपको अधीक्तर फीटर का वर्ट चुक्थ प्रैक्टिकल कर बूप में में आप देखिएगा तो संबंदि प्रैक्टिकल और दिक सदीं हुआ है तो बेंची वीटर का कर इसमोर्प को सिखा ड़ला त्यू आप चलिए आगला टॉपक देखते हैं